नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विमल उमराव। सुबह का टाइम है, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, हैप्पी संडे। और आज बात करने वाला हूं कि जो बकरियां, बहुत सारी बकरियां हैं जो पानी नहीं पीती हैं। एक तो सर्दियों का मौसम चल रहा है, ऊपर से बकरी जो है पानी नहीं पीती, और पानी जो बकरियों के लिए पीना बहुत ज़रूरी रहता है। आपने चारा खिला दिया, चारा खिलाने के बाद बहुत सारी बकरियाँ, आपने देखा भी होगा सर्दियों के दिनों में बहुत कम पानी पीती हैं। तो ऐसे क्या तरीके अपनाएं कि bakri pani piye? चूंकि शरीर के लिए पानी बहुत आवश्यक है। यदि बकरी पानी कम पी रही है, देखा भी होगा कि बकरियां, जो बकरियां कम पानी पीते हैं वो जब पेशाब करती हैं तो उनका पेशाब अधिक येलो कलर का आता है, ज़्यादा पीला होता है। तो ये सारी चीज़ें वो नुकसानदायक होता है। शरीर में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। जैसा कि सर्दियों में ज़्यादातर यही रहता है कि यदि अधिक पानी पिएंगी बकरियां तो पेशाब अधिक करेंगी, बाड़ा अधिक गीला हो जाएगा। तो बहुत अधिक मात्रा में पानी बकरियों को नहीं पिलाना है, लेकिन इतना पानी तो उनको पिलाना ही है कि उनके शरीर की पूर्ति हो जाए। लेकिन सर्दी चूंकि पानी रहता है ठंडा, तो उस समय बकरियाँ पानी पीती नहीं है। तो आपको क्या ट्रिकें अपनानी है, क्या करना है, उसी के बारे में आज मैं बताने वाला हूँ। बकरी बहुत अच्छी तरीके से पानी पिएगी, बस आपको जो मैं बताने जा रहा हूँ वो ऐसा करना है। तो सबसे पहली चीज़, भरा हुआ पानी, जो एक दो दिन का भरा हुआ पानी है, ठंडा पानी है, बहुत ठंडा पानी है, वो बकरियों को नहीं देना है। आपको तुरंत ताज़ा पानी देना है। और यदि आपके पास ताज़ा पानी पॉसिबल नहीं है, पर डे आप सुबह पानी नहीं भर सकते, ऐसा होता है कि कहीं कहीं समरसेबल लगे हुए हैं तो लोगों ने ड्रम में या टंकी में इकट्ठा कर लिया, पर डे नहीं भर सकते हैं, लाइट नहीं हुई या कुछ ना कुछ समस्या रहती है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा पानी लें, उसको गर्म करें, गर्म करने के बाद ठंडे पानी में मिला लें, जब वो नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाए वो बकरियों को पिलाना है। तो उस पानी में करना क्या क्या है, सबसे पहले आपको लेना है एक बाल्टी पानी, उसमें लेना है दो तीन चम्मच लेना है सफ़ेद नमक, दो तीन चम्मच सफ़ेद नमक, दो चम्मच तीन चम्मच ले लेना है काला नमक, और एक चम्मच ले लीजिए सेंधा नमक। तो ये आप तीनों नमक जो है उसमें मिला लेंगे। मिलाने के बाद आपको लेना है गुड़। जो बकरी बिल्कुल भी पानी नहीं पी रही उसके लिए है, आपको लेना है गुड़, पचास सौ ग्राम गुड़ ले लेना है, उस बाल्टी में मिला लेना है। इसके अलावा आपको लेना है थोड़ा एक मुट्ठी ले लीजिए बेसन, और वो पानी में आप मिला दीजिए। इसके बाद मिलाने के बाद आप बकरियों को पानी रख के दीजिए। जो बकरी बिल्कुल भी पानी नहीं पी रही थी वो दोगुना तिगुना पानी पी जाएगी। ये चीज़ें हैं। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि बकरी को बहुत अधिक पानी नहीं पिलाना। जो इस समय सर्दियों के मौसम में आप बहुत अधिक पानी पिला दिए तो फिर बाड़ा गीला बना रहता है, बहुत अधिक पेशाब करती हैं। तो ये चीज़, ये ट्रिक किसमें अपनानी है, जो बकरियां पानी कम पीती हैं या नहीं पी रही हैं, पानी छोड़ दिया है पीना सर्दियों के मौसम में, उन बकरियों पर ये ट्रिक लगाइए, अच्छे से पानी उठाएंगे, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। और जैसा आप लोग सुनते भी हैं, कहा भी जाता है कि जितना अधिक पानी पियोगे शरीर उतना ही स्वस्थ रहता है। तो यदि बकरी अच्छे से पानी पिएगी तो शरीर स्वस्थ रहेगा। अब एक चीज़ का ये ध्यान रखना है, ये तो मैंने बता दिया स्टार्टिंग में जो बकरी बिल्कुल भी पानी नहीं पी रही उसके लिए।
लेकिन जो बकरियाँ कुछ पानी पीती हैं, पी लेती हैं, तो उनमें नमक ही केवल आ, मिला लेना है या थोड़ा बहुत बेसन मिला देना है और उनको पिलाना है। उसमें गुड़ नहीं ऐड करना है आपको। और जो बकरी पर डे जो है वो गुड़ ऐड नहीं करना है। जैसे जैसे आपकी जो bakri pani nahi पी रही थी, पानी पीने लगती है, तो उसमें भी गुड़ धीरे धीरे उसको कम कर देना है, नहीं ऐड करना है। चूँकि गुड़ जो है वो अधिक मात्रा में यदि शरीर में जा रहा है, थोड़ा बहुत तो चल जाएगा। यदि अधिक गुड़ बकरियां पी लेती हैं या पानी उस तरह का पीती हैं, तो एक तो वो उस चीज़ की हैबिचुअल हो जाती हैं। फिर आप सादा पानी रखेंगे या कोई भी पानी रखेंगे, बकरी पिएगी नहीं। ये चीज़ें हो जाती हैं और वो नुकसान करता है। अधिक गुड़ शरीर में जाएगा तो वो नुकसान करता है, रिपीटर की भी समस्या होती है। दूसरी चीज़, यदि अधिक गर्मियों के दिन में गुड़ चला गया शरीर में, अधिक गुड़ का पानी पी रहे हैं, तो उसके स्किन के बाल भी निकलने लगते हैं। जिसको आपने खुजली वाले कुत्ते देखे होंगे, उस तरह की स्किन बकरियों में भी हो सकती है। यदि अधिक गुड़ आप खिला रहे हैं, सीरा वीरा पिला रहे हैं, जैसा गांव में देखा जाता है कि बहुत सारे लोग जो गुड़ बनाने के बाद जो निकलता है धुल के, वो बकरियों को पिला देते हैं, रख देते हैं, तो वो चीज़ें आपको बिल्कुल भी नहीं देनी है, वो नुकसानदायक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है और इसको आप अपनाएंगे तो जो बकरियां पानी नहीं पी रही थी बहुत अच्छी तरीके से पानी पिएंगी। ये ट्रिक जो हैं ये अपनाई हुई हैं, प्रैक्टिकल की हुई हैं, तो आप लोग करके देखिए। क्योंकि ज़्यादातर मैं वही चीज़ें बताता हूँ जो मैं करता हूँ। आप लोगों को कोई किताबी नॉलेज देखने को नहीं मिलेगी कि इतनी परसेंटेज में ये मिलाइए, इतने परसेंटेज में ये दीजिए, ये दीजिए। एक आप आइडिया से काम करिए, जो आइडिया काम करता है वो परसेंटेज काम नहीं करता है। ये चीज़ें bakri palan में लागू होती हैं कि आप एक ना तो आप परसेंटेज मिला पाएंगे। मैं कहूँ कि तीस ग्राम गुड़ दे देना तो आप रोज़ तौलने तीस ग्राम नहीं बैठेंगे। एक आइडिया से मोटा माटी अपने हिसाब से सारी चीज़ें बना ली जाती हैं। bakri palan में अपना माइंड भी यूज किया जाता है। तो चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में। और यदि इस तरह की प्रैक्टिकल जानकारी आप लोगों को पसंद आ रही है और ये जो मैं ट्रिकें बता रहा हूँ आप करके देखिए, और यदि आपको फ़ायदा मिल रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इस तरह की जो जानकारी है वो मिलती रहेगी। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, have a good day.